जैसे आप देख सकते हैं आपके सामने यहां पर मिटी मौझूद है और एक प्लेट है जिसमें आप चारो बच्चों के इनिशिल्स है गेम यह है कि यह जो मिटी है जिसमें अलग-अलग-अलग-अलग साइस के जर्रे, पार्टिकल्स, सैंड, पत्थर, सब कुछ है सबसे छोटी सी चीज, छोटा सा हिस्सा, टुकड़ा जो भी समझ लें आप छोटा सा जर्रा निकाल के अपने नाम पर रखेगा जिसका सबसे छोटा होगा वो होगा फिना तो कभी कभार होता है बड़ी-बड़ी चीज़े लेनी होती है आज सबसे छोटी निकाल निकाल न है चूस चूस जल्दी नहीं छदी नहीं अच आछ इसे सेलेक करके करो देख लो देख लो अच्छे सदेख क्या लेना है आपको अच्छे से देख के आप डाले है अ कि एटची एक इतने सारे हैं उसर्फ इन never मनें इधर रखेज़ ओके सेकेंड टर्न है हुदा की ओके हुदा यह है अपके लिमिटी संबाल के अपने नाम के आगे यहां पर रख दीजी वेरी गुट्ट आयू शॉर ठीक है थार्ड नमबर है सुफ्यान का सुफ्यान को अपने नाम के आगे अपने सिलेक्ट जर्रे को रखना है सबसे छोटा जो आपको लग रहा है वो रखिए एक ही चाहिए मुझे दस नहीं चाहिए ओके अभी टर्न है यूसफ की और लगता है कॉंपरिशन बहुत टफ हो रहा है यूसफ टेक यूर टाइम सिलेक्ट करिए कौन सा जर्रा आपको सिलेक्ट करना है इंशाला दिखना में चाहिए कुछ ऐसा ने कि है यहां पर है कुछ तो है लेकिन दिखी नहीं रहा ऐसा भी नहीं होना चाहिए दिखना चाहिए इंसानी आप हो ओके अच्छारों यहां सामने हमारे है माजूद और मैं तो सोच रहा था मैगनिफाइंड ग्लास लाने की जरूरत पड़ेगी लेकिन देखने के बाद क्लियरली दिख रहा है कि सबसे छोटा जर्रा है यूसफ का उसके बाद है सुफ्यान का उसके बाद है हुदा और इसके बाद है सोहा आप सब भी देख सकते हैं एक नज़र तो हम देख रहा है कि हमारी इस गेम की विनर है यूसफ और है मिलता है एक छोटा सा प्राइस लेकिन आप सब बच्चों ने भी कोशिश की और कोशिश करने के लिए आपको मिलने वाली है एके पैंसल अब हम आगे बढ़ते हैं पहले बात ये है कि आखर में इस गेम में मकसद क्या था मैं आपको एक हदीश बताना चाहता है पहले आप हदीश सुनिए और सुनने के बाद बताईए कि वो हदीश में और इस गेम में क्या कनेक्शन है ये हदीश सही मुस्लिम में है अल्ला की रसूल मुहम्मद सुल्लाफु अलिही वसल्म ने फर्माया ला यद्खलू जन्नता मन कहना फी कल्बही मिद्कालु जर्रति मिन किबरिन वो शक्स जन्नत नहीं जाएगा जिसके दिल में मिद्कालु जर्रति छोटे से जर्रे के बराबर भी किबरिन तकबर है घमंड है एरिगन्स है वो शक्स जन्नत नहीं जाएगा ये हदीश सही मुस्लिम में है अब बताईए कि मैं क्या बताना चाह रहा था इस गेम से आप इसे कौन बताएगा जी कि जो सबसे छोटा है उसके बराबर भी अगर तकबर कोई लेके जाता है अगर मर जाता है तो वो जहाननम में दाखिल होगा होगा ही होगा अब देख रहे हैं कि ये छोटा सा जर्रा जो यूसेफ ने सिलेक किया इससे भी छोटे जर्रे हो सकते है अगर इससे भी छोटा कोई जर्रा हो वो छोटे से जर्रे के बराबर भी अगर दिल में तकबूर घमंड है घमंड आने में तकबूर क्या है अपने आपको अपने आपको बड़ा समझना तकबूर है क्या नहीं, arrogance अतकबर की क्या मीनिंग है वो हम अभी थोड़ी देर में देखेंगे लेकिन उतनी से भी तकबर अगर दिल में हो तो क्या होगा? वो शथ जन्नक नहीं जाएगा और स्कॉलर्स ने इस बारे में बताया कि अगर उसका तकबर ये दरजे का है जिस वज़ा से उसने इसलाम का इंकार किया अल्ला का इंकार किया नभी सलोगालों की तालिमान का इंकार किया तो फिर तो वो हमेशा की जहन्न में जाएगा और अगर उसके अंदर घमंड और तकबर ऐसा है जिसकी वजा से उसने किसी भी इनसान के साथ घमंड वाला मामला पेश किया तकबर के साथ पेश आया तो वो शक्स जहन्नम जाएगा लेकिन उतने टाइम के लिए जितने टाइम के लिए उतने तकबर और घमंड की सजा मिल जाएगा जाएगा ज़रूर जहन्नम की आँख उसको चखनी पड़ेगी जरूर क्योंकि तकबर करने के बाद जहन्नम की आँख कमपलसरी हो जाती है अगर किसी इनसान के नह तकबर हो और वो अल्ला से माफी ना मांगे मरने से पहले वो घमन के साथ वो मरता है तो क्या होगा उसे जहनम की आँख चखनी ही पड़ेगी उसे जहनम की आँख में जाना ही पड़ेगा लेकिन अगर मुमिन है इमान वाला है अल्ला पर इमान है लेकिन उसने गलती से तकबर कर लिया उसने तकबर कर लिया तो उसे सजा मिलेगी लेकिन सजा के बाद में वो जहन्नम के आँख से निकाला जाएगा और लास्क में जन्नत पहुचेगा लेकिन कौन जहन्नम जाना चाहता है थोड़ी दिर के लिए जहन्नम जाएगे चलेगा? नए थोड़ी सी दिर पाउरफल आगे है तो मेरे प्यारे बच्चों अब यहाँ सवाल यह उता है कि तकबर क्या चीज़ है उसे हमें समझना है एक शख्स ने पूछा अगर पसंद है कि अच्छे कपड़े पहने और पसंद है कि अच्छे जूते पहने तो क्या यह तकबर है? अब पसंद है और खूबसूरती पसंद करता है मतला आप खूबसूरत कपड़े पहने इतना अच्छा कुर्टा पहने हो माशाआलला इतनी चीज़ टोपी पहने हो आपने इतना अच्छा ड्रेस पहने हो तो यहाँ पे ये क्या पहनना तकबर घमंड है तो नबी सल्ले लगा खूबसूरत है अच्छा को खूबसूरती पसंद है एक और हदीस में आता है इन अल्लाह युहिब्वा युरा अतरु नीमतिही अला अब्दिही अल्ला पसंद करता है कि उसकी नामत का असर उसके बंदे पे दिखाई दे उसकी नामत का असर उसके बंदे पे दिखाई दे उसमें प्राब्लम नहीं है लेकिन अबी सल्ले लाएं समय ने कहा अल्किब्र बत रुल्हक वा गम्त अनास तकबबर यह है कि कोई हक का इंकार करे हक का हक बात है न सच्ची बात सही बात सची बात उसका इंकार करें है गमंद है ये तकबुत कैबर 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 करें कि हक बात को इंकार करें, रिजेक्ट करें आदमी, और लोगों को हकीर समझें, लोगों को हकीर का मतला है, अपने से छोटा समझें, तुम, तुम, मैं बहुत उचाओं, हाँ, और लोगों को हकीर समझें, लोगों को क्या समझें, तुम लोग, तुम मुझसे छोटे हो, जैसे आदम में इसे अच्छा हुँ अच्छा हुँ अच्छा था आदम आदम के सामने अदम लिए खमंड ता कुछ ता है तो में बच्छों तकबर और घमंड होना चाहिए नहीं होना चाहिए और कितना नहीं होना चाहिए, जादा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा हो सकता है, नए, थोड़ा सा, थोड़ा सा चलेगा, थोड़ा सा खमन चलेगा, नए, थोड़ा सा भी घमन, नए चलेगा, थोड़ा सा भी तकबर, नए चलेगा, अगर है तो क्या करेंगे, अल्ला से आप भी मांगो और वो चीज़ को अपने अंदर से खतम कर दो इस वीडियो को जरूर लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है। आए प्लस टीवी बेहतर जिन्दगी के लिए। अपने केबल या DTH आपरेटर से आए प्लस टीवी आज ही डिमांड करें। आए प्लस टीवी, फ्री टो एर और इंडियन रेजिस्टर चैनल है।